वेलकम टू खान अफीशियल आट आज जो मैं ये बेशीर पर डिजाइन को ट्रेस करने जा रही हूं या फिर बनाने जा रही हूं इसको मैंने पहले से ही कार्बन पेपर पर स्केच कर लिया है स्केच करने के बाद मैंने जो आकसी पेपर होता है उसके नीचे मैंने वो कार्बन पेपर रखा हुआ है जिससे कि हमारी डिजाइन आसानी से मेरी बेशीट पर वो ट्रेस हो जाएगी मैं यहाँ दो तरीके बता रही हूँ, जो की बहुत ही आसान है और इससे क्या होता है, कि हमारे जो डिजाइन है, वह कही जो त önemli हैं। कभी कभी ऐसा तक हम रोज बना रहे हैं, यहाँ पर बढ़ा हो गया, यहां पे चोटा हो गया क्यों क्योंकि हम डायरेक्ली वहां पे अपनी डिजाइन को स्केच करते हैं डायरेक्ली ना करें ऐसे करेंगे तो हमारी जो डिजाइन है वह बिल्कुल एक साइज की होगी और अच्छी लगेगी मैंने इस टॉपिक और बेडशीट कभी कभी हम लोग जब बेडशीट को पेंट कर लेते हैं उसके कुछ दिनों बाद जब आपनी बेडशीट को देखते हैं तो वह बिल्कुल खराब हो जाती है हमारी पेंटिंग इसका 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 जो रीजन है इसके बारे में मैंने एक फ चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो मेरी ये आपको पेंटिंग सिखाने की और स्केच करने की आइडिया अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कर दें मैं आपको दो तरीका बताऊंगी डिजाइन को अपने बेर्चीट या मेस बोस्ट पीलो कवर या जिस भी चीज़ पे आप डिजाइन को बनाना चाहते हो आसानी से बना लेंगे देखिए अभी मैं इसको हटाऊंगी तो हमारी जो डिजाइन है वो कितनी अच्छे से ट्रेस हो गई है कि बाद हम अटाएंगे देखिए कितनी आसानी से हो गई है कहीं कहीं मैं भूल गई हूँ तो इसको मैं बराबर कर लूँगी देखिए कितनी अच्छे से हमारी डिजाइन आसानी से मेरी बेरशीट पर हो गई है अब ने इस तरीका मैं बता रही हूँ कि आप जो आकसी पेपर जिसे आप डिजाइन को स्केज किये हैं एक सुई या फिजो टाशनी पीन होती है उसकी मदद से आप सुराख कर लें और जो सुराख है उसको आप बिल्गुल नजदीक नजदीक करें दूर दूर मत करिएगा देखिए जैसे मैं कर रही हूँ आप ऐसे ही करिएगा मैंने और भी वीडियोज बना रखी है बेडशीट पेंटिंग और सूट पेंटिंग दूपट्टा पेंटिंग आप पहां पे जाके मेरी पूरी वीडियो को फुल वाच कर सकते हैं और आप मेरी वीडियोज को शेयर किया करें अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ जिनको पेंटिंग सेखने का बहुत जादा शौक हो आप उनके आप मेरी वीडियोज को शेयर कर दिया करिए देखिए जैसे मैं आप सुई से सुराख कर रहे हैं वैसे ही करें उसके पेरिसीन ओयल में स्तूखी जो नील होती है उसको मिक्स करके कॉटन की मदद से आप अपनी जो डिजाइन है उस पर इस तरीके से घुमाए और देखिए हमारी ये डिजाइन बहुत ही आसानी से प्र एसे ही कर लेंगे देखिए जैसे मैं कर रही हूं और जो भी आपकी बिर्शीट हो उसके नीचे कोई दफ्ती या फिर कड़ी चीज जैसे कि कोई कॉपी और पी रख लें जो मोटी हो ताकि जो जब हम अपने जो कॉटन है उसको जब रगड़ें तो हमारी जो डिजाइन है वो बिगड़े ना हमारी जो बेट शीट है वो इधर उधर ना ही ले अगर आपको ऐसे नहीं सही लग रहा है तो आप जो टाशनी पीन होती है उसकी मदद से अपने कप्रे को वहाँ पर पुरा पिक्स कर लें उसके बाद हम उस पर कॉटन को केरुसीन ओयल में जो नील मिल जाये हैं उसमें लगा करके उसको घुमाये तो इसे क्या होता है कि जब आप ऐसे करेंगे तो आपकी जो आपकी जो बेट शीट है वो इधर उधर नहीं होगी और आपकी डिजाइन भी खराब नहीं होगी तो सबसे पहले मैंने पेंटिंग करने के लिए ग्रीन कलर यूज शेड का सेम वही तरीका है बस इसको मैंने थोड़ा सा डिफरेंट करके बचाया है वन साइड हम ग्रीन कलर लगाएंगे और वन साइड येलो कलर और इसको मिक्स कर देंगे इसी तरीके से हम अपनी सारी लीफ को करेंगे कि अब ब्रश आपको कोई भी ब्रश जो आपको सही लगे आपको ब्रश यूज कर सकते हैं मैं जो फ्लेट ब्रश होता है मैं उससे कर रही हूँ आपको जो समझ में आए आप कर लें फ्लेट ब्रश से यह होता है कि प्रेक्टिस की ज़्यादा जरुवत होती है जितनी प्रेक्टिस आप करेंगे उतने अच्छे से आप ये ब्रश को यूज कर पाएंगे सुपर गोल्ड का भी ब्रश बहुत अच्छा होता है आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं उससे आप पेंटिंग करके देखें आपको बहुत ही आसानी होगी पेंटिंग करने में में उसका रॉंड प्रश होता है सुपर गोल्ड का वह बहुत अच्छा होता है उससे वह लगीर है वह बहुत अच्छी मती है बिल्कुल फ्रेश होती है जो लाइनिंग होती अगर आपको पेंटिंग बहुत थोड़ी सी आ रही है आपको इतना धंग नहीं है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको यहां पर बहुत ही खुबसरत खुबसरत दिजाइन देखने को मिलेगी और आप बिगनर्स कोर्स देख करके अब सीख भी स देखते हैं पेंटिंग आप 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 हम अपनी सारी लीफ को ऐसी कर लेंगे फ्लैट ब्रश से क्या होता है कि इससे जब हम अपनी पेंटिंग करते हैं बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाती है ज्यादा टाइम नहीं लगती है शेट बहुत जल्दी कम्प्लीट हो जाता है और जो पातला वाला ब्रश रहता है राउंड ब्रश उसे करने में थोड़ी टाइम लगती है लेकिन पेंटिंग समारी अच्छी होती है और मेरे चैनल पर मैंने भीहदी की डिजाइन भी डाली है अब टोट की है आप उसको भी देख करके अच्छी सी डिजाइन देख सकते हैं और लगा सकते हैं ब्लैक कलर लेकर करके उसे हम अपनी जो लीफ है उसमें नस टाल देंगे जिससे कि हमारी जो लीफ है वो और भी खुबसूरत दिखेगी इसके बाद हम चलेंगे अपने फ्लावर की तरफ तो सबसे पहले हम रेड कलर लगाएंगे उपर की साइड से और नीचे की तरफ से वाइड कलर लगा करके उसको शेट दे देंगे इसी तरीके से हम अपनी सारे पिटल पर इस यही वाला तरीका अपलाई करेंगे इसी प्रेएब कि इसी हासरो अपने करेंगे ऩिचेक घपनी सारा, बाद हम अपनी सारbels प्रयसे वालाई करें हम लंगे वालाई जएा हम अबसे तरा कि आइजा हम ऊंपनी हो झाल से रेट फ्लावर कम्प्रिट के बाद हम उन्ज कालर लेंगे और औरेंज लेंगे तो सबसे पेरा हम अपनी कली बनाएंगे देखे जिस तरीके से मैं अपनी कली को पिन कर रही हूं सेम वही प्रॉसेस इसमें भी यूज करेंगे उपर की तरफ से औरेंज कलर लगाएंगे और नीचे की तरफ से वाइट कलर लगा करके इसको शेट दे देंगे नीचे की तरफ से वाइट कलर लगा करके शेट देंगे हरें देखिए मैंने किस तरफ से सित एक कलर से मैंने शेट दे करके कितना रही खुबसूरत फिलावर बनाया 또 देखिए मेरी यह पैंटिंग क्पलिट हो चुकिए और यह कितनी कफूरत लग रही दे मैंने कोई और अलग से color use नहीं किया है मैं बस ये painting से ये दिखाना चाहती हूँ कि किस तरीके से हम बहुत normal color से आप कितनी अच्छी सी painting बना सकते हैं चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा thanks for watching my videos मिलते हैं next video में